क्वेश्चन ये है कि आज हम कोनो share kharidte hain Dhan के माध्यम से, Dhan app या धन वेब पर, तो क्या आज share kharidne ke bad kal हम उसको pledge kar sakte hain या नहीं कर सकते हैं? बहुत सारे लोगों ने यह क्वेश्चन किया और ये Dhan की बात नहीं है, कहीं भी किसी भी कंपनी में आप जो है share kharid के आज कल उसको pledge कर सकते हो या नहीं, तो इसका जवाब मैं दूंगा। लेकिन सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि अगर आपको Dhan में कभी भी share खरीदना हो या बेचना हो, pledge करना हो, तो सबसे पहले Demat account बनाना होगा ऑनलाइन, और उसके लिए मैंने लिंक दिया हुआ है डिस्क्रिप्शन में, आप उसको ज़रूर फॉलो कर लीजिएगा। अब आपके क्वेश्चन का जवाब हम देते हैं। देखिए, pledge आप उसी share को कर सकते हो जो आपके holding में होता है, जिस पर आपका holding में एक बार share चला गया उस पर आपका अधिकार हो गया, वो share आपका हो गया। लेकिन holding में कैसे जाता है? आज अगर कोई share खरीदोगे तो उसको holding में जाने में कम से कम दो दिन का समय लग जाता है। तो आज share खरीदोगे तो कल तो holding में जाएगा नहीं, वो परसों जाएगा शायद, या फिर कोई टेक्निकल प्रॉब्लम या कुछ दूसरा समस्या हो तो हो सकता है उससे भी ज़्यादा समय लग जाए, लेकिन मिनिमम दो दिन तो लग ही ना जाता है होल्डिंग जा-, holding में जाने में। तो holding में जब चला जाएगा टी प्लस टू डेज में, तब जाके आप उसको pledge कर पाओगे, क्योंकि जब आप Dhan app में जाते हो share को pledge करने के लिए तो वो आपके holding के share को ही दिखाता है। तो holding में जब तक रहेगा नहीं उसको कहाँ से आप जो है pledge कर पाओगे? तो ये बिल्कुल पॉसिबल नहीं है, आपको दो दिन का वेट करना ही पड़ेगा। क्वेश्चन का जवाब है कि आज खरीदे गए share को कल आप जो है pledge नहीं कर सकते हो, उसके मार्जिन का फ़ायदा आप नहीं ले सकते हो। फिर से मैं आपको अनाउंस कर दूं कि अगर Dhan में Demat account खोलना है तो लिंक दिया है ऑनलाइन, दो मिनट के अंदर अपना Demat account खोल सकते हो। लिंक का आप जो है उसको क्लिक करके दिए गए इंस्ट्रक्शन को फॉलो कर सकते हैं। मैंने Demat account खोलने का video भी बना दिया है, उसको भी आप फॉलो कर सकते हैं मेरे video को। और कोनो क्वेश्चन वोश्चन होगा तो प्लीज़ कमेंट कीजिएगा, video बनाया जाएगा, ठीक है। टेंशन मत, मत लीजिए और जय हिंद।